नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Viplav Stocks में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे ITC Ltd के बारे में। ये Stock आपको Loss नहीं करा सकता, आपको तो आपको प्रॉफिट ही कराएगा ये Stock. ये मैं क्यों कर रहा हूँ, मैं इसका Chart में मैं आपको दिखा दूंगा। तो आप अगर इस Stock में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो या फिर इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो तो वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में इस Stock के बारे में लगभग पूरी जानकारी देने की कोशिश किया हूं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके Valuation की। तो Valuation में सबसे पहले मार्केट कैपिटलाइजेशन है, मार्केट कैप देखते हैं तो मार्केट कैपिटलाइजेशन आप देख सकते हो दो लाख इकसठ हज़ार अट्ठावन दशमलव पच्चीस करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इसके बाद हम ईपीएस देखते हैं तो यहाँ पे हम स्टैंड अलोन डेटा देखेंगे, कंसोलिडेटेड डेटा हम नहीं देखेंगे। तो स्टैंड अलोन डेटा में ईपीएस दस दशमलव अट्ठानवे का ईपीएस है। Dividend परसेंटेज एक हज़ार पंद्रह परसेंट का Dividend परसेंटेज है, सौ परसेंट उससे ज़्यादा का Dividend परसेंट अच्छा माना जाता है। तो सौ परसेंट से कहीं ज़्यादा Dividend परसेंटेज तो काफ़ी अच्छी बात है। पीसी सत्रह दशमलव बत्तीस का पीसी है। Dividend यील्ड परसेंटेज चार दशमलव अठहत्तर का Dividend यील्ड परसेंटेज है, एक परसेंट उससे ज़्यादा का Dividend यील्ड परसेंटेज अच्छा माना जाता है। तो एक परसेंट कहीं ज़्यादा Dividend यील्ड परसेंटेज दिख रहा है तो अच्छा ही माना जाएगा। पी की बात करते हैं, Stock का जो पी है उन्नीस दशमलव बत्तीस का Stock का पी है। फेस वैल्यू एक का फेस वैल्यू है। प्राइस टू बुक रेशियो है, प्राइस बुक चार दशमलव इक्कीस का प्राइस टू बुक रेशियो है। बीटा जीरो दशमलव छियासठ का बीटा है। बुक वैल्यू पचास दशमलव उनतालीस का बुक वैल्यू है। इंडस्ट्री पी सोलह दशमलव तिरानवे का इंडस्ट्री पी। तो यहाँ पे हम Stock का पी भी देखेंगे तो Stock का पी उन्नीस दशमलव बत्तीस का Stock का पी था। तो Stock का पी आप देख सकते हो इंडस्ट्री पी से हाई है यानी ज़्यादा है तो एक नेगेटिव पॉइंट माना जाएगा। किसी भी Stock का पी अगर इसको इंडस्ट्री पी से हाई यानी ज़्यादा होता है तो नेगेटिव माना जाता है। अगर Stock का पी इंडस्ट्री पी से लो यानी कम होता है तो पॉजिटिव माना जाता है। तो इस Stock के लिए नेगेटिव पॉइंट Valuation में एक मामूली सा कि Stock का पी इंडस्ट्री पी से हाई यानी ज़्यादा है। डिलीवरल परसेंटेज इकतीस दशमलव अट्ठारह का डिलीवरल परसेंटेज है, बीस परसेंट उससे ज़्यादा का डिलीवरल परसेंट अच्छा माना जाता है। तो बीस परसेंट ज़्यादा ही है डिलीवरल परसेंटेज तो अच्छा ही माना जाएगा। तो ओवरऑल Valuation देखा जाता है, Valuation को अच्छा ही माना जाएगा। एक ही नेगेटिव पॉइंट है जो कि Stock का पी इंडस्ट्री पी से हाई है, एकमात्र मामूली सा नेगेटिव पॉइंट है। इसके अलावा Dividend परसेंटेज अच्छा है, Dividend यील्ड परसेंटेज अच्छा है और डिलीवरल परसेंटेज भी अच्छा है। तो ओवरऑल Valuation को अच्छा ही मानेंगे। इसके बाद चलिए चलते हैं इसके Shareholding Pattern पे। तो Shareholding Pattern में दिसंबर 2020 और सितंबर 2020 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे प्रमोटर्स की। तो प्रमोटर्स की देख सकते हो होल्डिंग जो है सितंबर 2020 में जीरो है, वही दिसंबर 2020 में जीरो है, यानी प्रमोटर्स का कोई होल्डिंग नहीं है। बात करते हैं प्लेसर की। प्लेसर वो तो जो प्रमोटर अपने शेयर गिरवी रखते हैं उसको प्लेसर कहा जाता है। तो इसमें प्रमोटर्स की ही कोई होल्डिंग नहीं है, तो इस वजह से प्लेसर भी आप देख सकते हो सितंबर और दिसंबर दोनों ही क्वार्टर में जीरो जीरो है, क्योंकि इसमें प्रमोटर्स की कोई होल्डिंग नहीं है, इसलिए प्लेसर भी जीरो होना ही था। बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर की, जो कि एफ आई यानी फॉरेन इन्वेस्टर किसी भी Stock के लिए इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माने जाते हैं। तो इनकी जो होल्डिंग है सितंबर 2020 में सोलह दशमलव अट्ठासी परसेंट शेयर फॉरेन इन्वेस्टर के पास थे, वहीं दिसंबर 2020 में सोलह दशमलव बत्तीस परसेंट शेयर जो फॉरेन इन्वेस्टर के पास है। डीआई की बात करें तो डीआई सितंबर 2020 में उनतालीस दशमलव तिरसठ परसेंट शेयर डीआई था, वहीं दिसंबर 2020 में उनतालीस दशमलव बानवे परसेंट शेयर जो डीआई है।
बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर की, जो कि एमएफ म्यूचुअल फंड कंपनी, ये भी किसी भी Stock के लिए इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माने जाते हैं और किसी भी Stock में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उस Stock के बारे में अच्छे से रिसर्च और एनालिसिस जरूर करती है म्यूचुअल फंड कंपनीज, तभी जाके किसी Stock में इन्वेस्टमेंट करती है। तो आप देखते हो जो म्यूचुअल फंड कंपनीज की जो होल्डिंग है सितंबर 2020 में नौ दशमलव पचानवे percent share mutual fund companies के पास थे, वहीं दिसंबर 2020 में नौ दशमलव पैंतीस परसेंट शेयर जो म्यूचुअल फंड कंपनीज के पास है। बात करते हैं अदर्स की होल्डिंग की, तो अदर्स आप देख सकते हो सितंबर 2020 में तैंतालीस दशमलव उनचास परसेंट शेयर अदर्स के पास थे, वही दिसंबर 2020 में तैंतालीस दशमलव छिहत्तर परसेंट शेयर जो अदर्स के पास है। तो ये पूरा Shareholding Pattern है। तो ओवरऑल Shareholding Pattern देखा जाए बहुत ही अच्छा, बहुत स्ट्रॉन्ग Shareholding Pattern माना जाएगा। यहाँ पे प्रमोटर्स की कोई होल्डिंग नहीं है, लेकिन फॉरेन इन्वेस्टर जो कि इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माना जाता है, म्यूचुअल फंड कंपनी ये भी इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माना जाता है, तो इनकी अच्छी खासी होल्डिंग है इन दोनों इंपॉर्टेंट इन्वेस्टरों की। तो ये बहुत ही अच्छा पॉजिटिव पॉइंट माना जाएगा, इस वजह से बहुत ही अच्छा Shareholding Pattern दिख रहा है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग Shareholding Pattern है। इसका चलिए चलते हैं इसके लास्ट थ्री क्वार्टर का जो रिजल्ट था, रिजल्ट मैं आप लोग आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो लास्ट थ्री क्वार्टर के रिजल्ट में सितंबर 2020, जून 2020 और मार्च 2020 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे सेल्स की, तो सेल्स मार्च 2020 में ग्यारह हज़ार सात सौ बयासी करोड़ का सेल्स था, वही जून 2020 में नौ हज़ार सात सौ चौहत्तर करोड़ का सेल्स था। तो मार्च से जून में सेल्स डिक्रीज हुआ नहीं कम हुआ, आपको पता ही है कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन की वजह से जून के क्वार्टर का रिजल्ट लगभग हर कंपनी का खराब गया है। तो इस कंपनी का भी आप देख सकते हो सेल्स काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हुआ है मार्च के कंपेरिजन में जून में। और सितंबर 2020 का जो सेल्स था तेरह हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ का रहा है, तो जून से तो इंक्रीज हुआ ही है और मार्च से भी इंक्रीज हुआ है। यानी लास्ट क्वार्टर का जो सेल्स है उससे पहले वाले दोनों क्वार्टर से इंक्रीज हुआ नहीं ज़्यादा हुआ, तो काफ़ी अच्छी बात है कि लास्ट क्वार्टर का सेल्स बहुत ही अच्छा रहा है। बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो सबसे नीचे सबसे बॉटम में नेट प्रॉफिट है, तो नेट प्रॉफिट मार्च 2020 में तीन हज़ार नौ सौ छब्बीस करोड़ का नेट प्रॉफिट था, वहीं जून 2020 में दो हज़ार पाँच सौ सड़सठ करोड़ का नेट प्रॉफिट है। तो जैसे आप देख सकते हो जून में सेल्स डिक्रीज हुआ था, नेट प्रॉफिट भी डिक्रीज हुआ मार्च के कंपेरिजन में। और सितंबर 2020 का जो नेट प्रॉफिट रहा तीन हज़ार चार सौ अट्ठारह करोड़ का रहा है, तो जून से इंक्रीज हुआ नेट प्रॉफिट, लेकिन मार्च से आप देख सकते हो कम है नेट प्रॉफिट, लेकिन सेल्स सेल्स जो है ज़्यादा था सितंबर क्वार्टर में, तो इस बारे में कंपनी को जरूर ध्यान देना चाहिए कि सितंबर सितंबर में सेल्स ज़्यादा होने के बावजूद भी नेट प्रॉफिट कम हुआ है मार्च के कंपेरिजन में, तो उसको इंक्रीज करने की कोशिश करना चाहिए। इसके बाद चले चलते हैं इसके Balance Sheet के ऊपर। तो Balance Sheet में मार्च 2020 और मार्च 2019 का डेटा अवेलेबल है। तो मार्च 2020, मार्च 2020 और मार्च 2019 में आप देख सकते हो सबसे पहले टोटल शेयर कैपिटल देखेंगे, तो टोटल शेयर कैपिटल मार्च 2019 में एक हज़ार दो सौ पच्चीस दशमलव छियासी करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल था, वही मार्च 2020 में एक हज़ार दो सौ उनतीस दशमलव बाईस करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल है। बात करते हैं नेटवर्थ की, तो नेटवर्थ मार्च 2019 में सत्तावन हज़ार नौ सौ उनचास दशमलव उनासी करोड़ का नेटवर्थ था, वही मार्च 2020 में चौंसठ हज़ार उनतीस दशमलव सोलह करोड़ का नेटवर्थ है। बात करते हैं टोटल डेट की, यानी कंपनी का और कर्जा कितना है, तो टोटल डेट आप देख सकते हो जो है टोटल डेट जो है मार्च 2019 में सात दशमलव नवासी करोड़ का टोटल डेट यानी कर्जा था, मार्च 2020 में पाँच दशमलव तिरसठ करोड़ का टोटल डेट यानी कर्जा है। तो आप देखो कंपनी ने कर्जा रिड्यूस किया अपना, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। वैसे भी आप देख सकते हो ना के बराबर टोटल डेट यानी कर्जा है, तो इस इसमें ज़्यादा ध्यान देने के आप इसको डेट फ्री मान के भी चल सकते हो, नहीं आप कंपनी का कोई कर्जा ना ना है ये मान के भी चल सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि कंपनी को कर्जा नहीं देना होता, अपने ग्रोथ पर जितना चाहे उतना पैसा लगा सकती है। इसका चले चलते इसके Chart के ऊपर। तो Chart में मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज 27 जनवरी है और आज अभी मार्केट क्लोज हो चुका है। तो आज का क्लोजिंग प्राइस दो सौ दस रुपये पचहत्तर पैसे पे क्लोज हुआ है। दो रुपये पचानवे पैसे Stock ऊपर जाकर एक दशमलव बयालीस परसेंट आज Stock ऊपर गया है। बात करेंगे पिछले पाँच दिन के परफॉर्मेंस की, तो पिछले पाँच दिन में नेगेटिव रिटर्न दिया है। पिछले पाँच दिन में three point two four percent का नेगेटिव रिटर्न, तीन दशमलव चौबीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न पिछले पाँच दिन में दिया है। सात रुपये पाँच पैसे पिछले पाँच दिन में Stock नीचे गया। पिछले एक महीने की बात करें तो पॉजिटिव रिटर्न है। पिछले एक महीने में zero point six zero percent का पॉजिटिव रिटर्न है, यानी जीरो दशमलव साठ परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न पिछले एक महीने का है। एक रुपये पच्चीस पैसे पिछले एक महीने में Stock ऊपर गया। पिछले छः महीने की बात करें तो पिछले छः महीने का भी पॉजिटिव रिटर्न है। पिछले छः महीने का आप देख सकते हो पॉजिटिव रिटर्न seven point eight six percent का पॉजिटिव रिटर्न पिछले छः महीने में दिया है, यानी सात दशमलव छियासी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया पिछले छः महीने में। पंद्रह रुपये पैंतीस पैसे पिछले छः महीने में Stock ऊपर गया। ये टिल डेट की बात करें नहीं एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर अब तक की तो नेगेटिव रिटर्न है, one point four five percent का नेगेटिव रिटर्न है, यानी एक दशमलव पैंतालीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है ये टिल डेट में। तीन रुपये दस पैसे एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर अब तक Stock नीचे गया। बात करते हैं पिछले एक साल की, तो पिछले एक साल का भी नेगेटिव रिटर्न है। पिछले एक साल का जो रिटर्न है eight point six seven percent का नेगेटिव रिटर्न है, यानी आठ दशमलव सड़सठ परसेंट का नेगेटिव रिटर्न पिछले एक साल का है। बीस रुपये पिछले एक साल में Stock नीचे गया। पिछले पाँच साल की बात करें तो पिछले पाँच साल का भी नेगेटिव रिटर्न है, one point two seven percent का नेगेटिव रिटर्न है, एक दशमलव सत्ताईस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न पिछले पाँच साल का है। दो रुपये बहत्तर पैसे पिछले पाँच साल में Stock नीचे गया। बात करते हैं मैक्सिमम Chart की यानी लॉन्ग टर्म की, तो लॉन्ग टर्म में आप देख सकते हो जो रिटर्न दिया वो काफ़ी अच्छा रिटर्न है, एक हज़ार चार सौ चवालीस दशमलव दस परसेंट का पॉजिटिव उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार इक्कीस तक का डेटा, लगभग बाईस साल मान के चलिए तो बाईस साल में एक हज़ार एक सौ चवालीस दशमलव दस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न अच्छा रिटर्न माना जाएगा, Multibagger Return माना जाएगा। एक सौ तिरानवे रुपये इक्यासी पैसे Stock इन बाईस साल में ऊपर गया। और आप देखते हो जो Chart पैटर्न, Chart पैटर्न एक ही ट्रेंड में ऊपर जाता हुआ, खाली यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आके थोड़ा सा Stock नीचे आया है। तो आपको पता ही है कि यहाँ से Stock नीचे क्यों आया। आप देख सकते हो यहाँ पे जो 2019 से 2019 के फरवरी और जनवरी से Stock नीचे आया था, उसके बाद अभी Stock फिर से ऊपर जा रहा है। तो इस वजह से मैंने कहा था कि ये Stock जो है आपको Loss नहीं करा सकती लॉन्ग टर्म में। अगर आप लॉन्ग टर्म में इस Stock में जाना चाह रहे हो तो आपको इस Stock से प्रॉफिट होगा। आप देख सकते हो एक ही ट्रेंड में ऊपर जाता हो तो इस तरह के Stock को अच्छा माना जाता है जो एक ही ट्रेंड में ऊपर जाता है। और अगर आप इस Stock में 10 साल या आपको बता दो उससे भी ज़्यादा टाइम के लिए अगर होल्ड करते हो तो बहुत ही अच्छा प्रॉफिट मिलने की उम्मीद है इस Stock से। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के नज़र से जाना चाह रहे हो तो जा सकते हो। इसका चले चलता है एनएसई का ऑफिशियल वेबसाइट पे, उस बाकी जानकारी वहाँ पे देता हूँ मैं आप लोगों को। तो यहाँ का डेटा मैं थोड़ा अपडेट कर लेता हूँ। तो आप देखते हो यहाँ पे चार बजे तक का डेटा आ गया है।
देख सकते हो सत्ताईस जनवरी चार बजे तक का रेट है। तो आज Stock दो सौ दस रुपये पचहत्तर पैसे पे क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज था दो सौ सात रुपये अस्सी पैसे का था, आज ओपन जो दो सौ आठ रुपये पे हुआ था। आज का हाई जो लगा आप देख सकते हो हाई जो लगा था वो दो सौ बारह रुपये पैंसठ पैसे का, लो लगा था दो सौ सात रुपये दस पैसे का। क्लोज एडजस्ट प्राइस अभी आया नहीं है। बात करेंगे fifty two week high fifty two week low की, तो फिफ्टी टू वीक हाई आपको ग्रीन कलर में दिख रहा होगा दो सौ उनतालीस रुपये पच्चीस पैसे का, जो कि एक फरवरी दो हज़ार बीस को लगा था। फिफ्टी टू वीक लो की बात करें तो एक सौ चौंतीस रुपये साठ पैसे का, जो कि तेरह मार्च दो हज़ार बीस को लगा था। बात करते हैं सिक्योरिटी वाइज Delivery पोजीशन की, तो आज का तीन बजे तक का डेटा अवेलेबल है, अभी चार बजे तक का डेटा आया नहीं है। तीन बजे तक का डेटा है तो आपको तो चार बजे तक का डेटा में थोड़ा बहुत चेंजेस जरूर आपको देखने को मिलेंगे। तो आज जो टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हुआ है वो four crore thirty one lakh fifty five four thousand three hundred eighty eight quantity की टोटल ट्रेडिंग हुई है, यानी चार करोड़ इकतीस लाख चौवन हज़ार तीन सौ अट्ठासी क्वांटिटी की टोटल आज ट्रेडिंग हुई है। और इसमें डिलीवरेबल क्वांटिटी जो रही है वो two crore twenty one lakh twenty nine thousand six hundred seventy six quantity की Delivery हुई है, यानी दो करोड़ इक्कीस लाख उनतीस हज़ार छः सौ छिहत्तर क्वान्टिटी की आज Delivery हुई है। और परसेंटेज ऑफ डिलीवरी क्वांटिटी आप देख सकते हो फिफ्टी वन पॉइंट टू एट, यानी इक्यावन दशमलव अट्ठाईस परसेंट की Delivery तो अच्छी मानी जाएगी, ज़बरदस्त Delivery है। ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा की Delivery अच्छी मानी जाती है, तो उससे ज़्यादा Delivery तो अच्छी मानी जाएगी। इसके बाद चले चलते हैं, इसने जो Dividend दिया वो कब दिया, कितना दिया, ये भी मैं आप लोग बता देता हूँ। तो आप देख सकते हो इसने जो लास्ट Dividend दिया वो छः जुलाई दो हज़ार बीस को दिया था, जो कि दस से पंद्रह पैसे पर शेयर का था। बाईस मई दो हज़ार उन्नीस को इसने पाँच से पचहत्तर पैसे पर शेयर Dividend दिया था। पच्चीस मई दो हज़ार अट्ठारह को इसने पंद्रह रुपये पंद्रह पाँच रुपये पंद्रह पैसे पर शेयर Dividend दिया था। और पाँच जून दो हज़ार सत्रह को चार रुपये पचहत्तर पैसे पर शेयर Dividend दिया था। और एक जुलाई दो हज़ार सोलह को बोनस दिया था वन रेशियो टू का। तो ये थे इसने जो लास्ट चार Dividend दिया तो कब दिया, कितना दिया बता चुका हूँ। और एक बार जो बोनस दिया है वो कब दिया है, कितना बोनस दिया ये भी बता चुका हूँ। और इस Stock के बारे में जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैं आप लोगों को दे दिया। लास्ट में डिसीजन आपको लेना है कि आपको Stock में इन्वेस्टमेंट करना है, Stock को इग्नोर करना है। लास्ट में आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए। ऐसे Stock Market से रिलेटेड हम वीडियो लाते रहते हैं, प्लीज अपना सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जैसे हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे। और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अगर आपकी कोई क्वेरी तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, आप आके जरूर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। आपका कोई सजेशन है को लेकर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। एंड I hope रिक्वेस्ट का आप लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद।